सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। सभी को मंगल प्रदान करने वाली, सभी के मनोरथों को पूरा करने वाली माँ गौरा को मेरा प्रणाम है। नमस्कार, आप देख रहे हैं dakhal news और आज हम बात करेंगे नवरात्र में देवी माँ की आराधना की। नवरात्र के 9 दिन लोग तरह तरह के जतन करते हैं देवी माँ को प्रसन्न करने के लिए। कुछ ज्वार बोकर माँ को प्रसन्न करते हैं तो कुछ लोग अखंड जोत जलाते हैं, वहीं कुछ कलश स्थापना भी करते हैं, कुछ रामायण जी का पाठ करते हैं तो कुछ दुर्गा सप्तशती का पाठ करके माँ को प्रसन्न करते हैं। इन 9 दिनों में क्या क्या विधि विधान है माँ को प्रसन्न करने के लिए, इन सब के बारे में मैं आपको बताऊंगी। इस वक्त मैं भोपाल के चूनाभट्टी इलाके के माँ काली के मंदिर में हूँ और इस मंदिर की मान्यता है कि सच्चे मन से अगर कोई भक्त यहाँ कुछ मांगता है तो वो उसे ज़रूर मिलता है। हमारे साथ मंदिर के पुजारी जी यहाँ मौजूद हैं, इनसे जानेंगे। पंडित जी, क्या क्या विधि विधान है?
यहाँ से अभी नवरात्रि प्रारंभ होने वाली है, 26 तारीख से नवरात्रि प्रारंभ होंगी। तो यहाँ पे देवी जी का भव्य श्रृंगार होता है। पहले दिन से ही जो है भगवती को श्रृंगार, जवारे वगैरह, अखंड ज्योत प्रज्वलित होती है देवी जी की। नवग्रह षोडश मातृका ये पूजन का विधि विधान होता है। देवी जी का भगवती का दिन में रोज़ यहाँ पे श्रृंगार होता है, 4 बार श्रृंगार होता है देवी जी के चेंज दिन में। जैसे कि सुबह से रहता है 6 बजे से दिन में 10 बजे तक दूसरा रहता है, इसके बाद फिर अपने 10 से 12 बजे तक दूसरा रहता है। ऐसे ही 4 शिफ्टों में देवी जी का श्रृंगार होता है। एक सुबह में 6 बजे आरती होती है, एक फिर 8 बजे आरती होती है दिन में। रात्रिकालीन आरती रात्रि में 8 बजे होती है। उसमें बड़े ढोल नगाड़े ये सब से साथ में होती है, बड़े बड़े मृदंग रहते हैं, इससे सब बड़े अच्छे उसमें होती है भगवती की आरती। 9 ही दिन तक जो है। बाकी फिर अपने यहाँ पे नवमी के दिन महाआरती होती है। अपने माता बहनें घर से थालियाँ लेके आती हैं, उसमें दीपक 5-7 दीपक रख के लेके आती हैं, तो उसमें सभी महाआरती में साथ में रहती हैं। हज़ारों की तादाद में जो है भक्त रहते हैं। उस दिन हवन होता है, पूर्णाहुति होती है।
हमारे साथ मंदिर के अध्यक्ष भी मौजूद हैं, हम इनसे जानेंगे कि मंदिर की मान्यता क्या है और कितना पुराना है ये मंदिर।
जय माँ कालका बिजासन माई की। ये 1998 में मंदिर का जीर्णोद्धार हुआ था। हाँ, अगले वर्ष यानी 25वां वर्ष इस मंदिर का विशाल के रूप में मनाया जाएगा। अब रहा ये कि मंदिर का छोटा रूप था, माँ की कृपा ऐसी हुई कि आज विशाल रूप हो गया और जाने कहाँ कहाँ से लोग आते हैं जो अपनी मन्नत लेकर आते हैं और वो पूरी होती माँ के दरबार में। मगर जब से मंदिर बना है, जब से माँ का कुछ ऐसा चमत्कार हुआ है, ये जो आप पिंडी रूप में देख रहे हैं माता जी को, बांद्रा भान की बीच धार से पिंडी माता रूप वहाँ से आई हैं, वहाँ से सलकनपुर गई हैं, सलकनपुर से उनकी पूजा पाठ होकर फिर जहाँ पर विराजमान हुई हैं। ये जब से भगवती की कृपा हुई है पिंडी रूप में तीनों माता जी की, माता सरस्वती हैं इसमें, माँ बिजासन है और महालक्ष्मी है। इनका रूप महाकाली का तो रूप था ही, मगर जब से ये विराजमान हुई है कुछ ऐसा चमत्कार हुआ है कि हजारों की संख्या में भक्तों की मनोकामना पूर्ण हो रही। कोई संतान मांग रहा है, कोई धन दौलत मांग रहा है, कोई रोजी रोटी मांग रहा है। मैं समझता हूँ सबकी मनोकामना यहाँ पूर्ण होती होगी।
पंडित जी, नवरात्र के 9 दिन माँ की पूजा आराधना होती है, फिर उसके बाद इनकी उत्सव मूर्तियों का विसर्जन भी किया जाता है, तो उसके पीछे क्या विधि विधान है?
हाँ, मूर्तियों का विसर्जन पहले तो इसमें नवमी को कुछ लोग जैसे झांकियों में है वहाँ पर अपने अष्टमी को भी हवन कर लेते हैं। इसके बाद जवारे विसर्जन होते हैं, फिर मूर्तियों का विसर्जन का अपना सिलसिला प्रारंभ हो जाता है। अब मंदिरों में तो मूर्तियों विसर्जन होने का कोई विधि विधान नहीं है। इसमें जवारे जो होते हैं तो वो अपने नवमी को, कई मंदिरों में नवमी को होता है, यहाँ पर दशहरे वाले दिन जवारे विसर्जन होते हैं। भगवती को जो 9 दिन तक श्रृंगार चढ़ते हैं, साड़ी वगैरह, सुहाग का सामान, चूड़ी बिंदी वगैरह, ये सब माता बहनों के लिए उसमें सुहाग का सामान वितरित होता है। इसके बाद फिर दसवीं को कन्याओं के लिए, कन्याओं का पूजन करके कन्याओं के लिए भंडारा भोजन होते हैं। कन्याओं को भोजन कराने के बाद इसके बाद सभी लोगों का ब्राह्मण भोजन है और भक्त लोगों का भंडारा प्रारंभ हो जाता है। फिर कन्याओं के बाद जवारे विसर्जन करने का रहता है, तो हम लोग यहाँ से पूजन पाठ करा के 7-9 कन्याओं द्वारा जवारे विसर्जन करने के लिए ले जाते हैं। इस प्रकार से समापन का कार्यक्रम होता है।
तो देखा आपने, हमने जाना अभी पंडित जी ने हमें बताया कि किस विधि विधान से माँ का पूजन किया जाता है और फिर 9 दिन उनकी पूजा अर्चना करने के बाद कैसे उनकी उत्सव मूर्तियों का विसर्जन किया जाता है। अब जैसे कि bharat जो है वो विभिन्न संस्कृतियों से मिलकर बना है। हमारे madhyapradesh में अलग अलग समाज के लोग जो हैं अलग अलग तरीके से माँ को प्रसन्न करने की कोशिश करते हैं। बंगाल की बात करें तो बंगाल से माँ काली की स्थापना की जो प्रथा है वो चली आ रही है और अगर हम गुजरात की बात करें तो गुजरात से आता है गरबा। गुजराती समाज बड़े उत्सव के साथ माँ को प्रसन्न करने के लिए गरबा करते हैं। तो आइए आपको लेकर चलते हैं और बताते हैं कैसे गुजरात में नवरात्र के टाइम पर रौनक छाई रहती है और कैसे माँ को प्रसन्न करने के लिए गरबा किया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गुजरात की। नवरात्र में गुजरात में रौनक ही कुछ और होती है और नवरात्र के 9 दिनों में लोग तरह तरह के जतन करते हैं माँ को मनाने के लिए और सबसे ज़्यादा प्रचलित विधान जो है वो है गरबा। आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये महिलाएं कितने उत्साह के साथ नवरात्र की तैयारियां कर रही हैं। आइए हम इन्हीं से जानते हैं कि इनकी तैयारियां कब से शुरू हो जाती हैं। मैं इस वक्त कोलार दानिश कुंज के गर्ल्स हाईवे स्टूडियो में हूँ, जहाँ नवरात्रि की तैयारियाँ आप देख सकते हैं पूरे ज़ोरों शोरों पर हैं। हमारे साथ रेनू अदलक जी हैं जो यहाँ की कोरियोग्राफर हैं और दीपा बुराने जी हैं जो कि founder of Sukriti studio, right? तो अब हम इनसे जानेंगे कि कब से इसकी तैयारियां आप लोग शुरू कर देते हैं।
देखिए, 1 मंथ, एक महीने पहले से जब नवरात्र आने होते हैं और मतलब हम माँ दुर्गा की आराधना के लिए पूरी तैयारी में होते हैं कि हम अपनी पूरी गर्ल गैंग को जोड़ के और गरबा की तैयारियों में लग जाएं। और करीब करीब एक महीना, ये हमें 3 हफ्ते तो आराम से हो गए इस तैयारी को आगे बढ़ाते हुए। और हमारी जो गर्ल गैंग है, हमारी जो गर्ल्स हैं, वो सब बहुत जोश में हैं इस बार नवरात्रि के लिए।
गुजरात से पारंपरिक नृत्य हमारे madhyapradesh में होता है गरबा, वैसे ही गुजरात का परिधान भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है। लाइक लड़कियां जो हैं वो चनिया चोली पहनती हैं और लड़के केडिया सर पर पगड़ी। तो इसके पीछे क्या है, क्या मान्यता है?
देखिए, हमारी जो भारतीय संस्कृति है ये ट्रेडिशनल चीज़ों को फॉलो करने का बोलती है, तो हमें ऐसी ड्रेसेस पहनना चाहिए और अपने बच्चों को भी गाइड करना चाहिए। इवन आज सब लोग अपनी संस्कृति भूलते जा रहे हैं, तो हमें गरबा, ऐसी ट्रेडिशनल जितनी भी एक्टिविटीज़ होती है उनमें अपने बच्चों को प्रमोट करना चाहिए। देखिए, यहाँ पे भी सारा चल रहा है, मतलब सारी लेडीज़ हैं, क्यों ना हम अपने बच्चों को भी इसमें इन्वॉल्व करें।
है ना? क्योंकि हम अगर हम अभी तक ये करते आ रहे हैं, मगर हमारा आने वाली जनरेशन भी ये चीज़ फॉलो करे, तो उसके लिए हमें उन्हें गाइड करना पड़ेगा। अपनी संस्कृति और हम सभ्यता को नहीं भूल सकते।
ओके, तो मैं आपसे आप ये बताइए कि जैसे गुजरात से हम गरबा करते हैं तो क्या मान्यता है, हम गरबा क्यों करते हैं नवरात्र में?
देखिए, जहाँ तक मेरा सोचना है, गरबा जो है दुर्गा माता की आराधना के लिए हम करते हैं और इसीलिए हम उन्हीं पूरी तरीके से जब हमारा पूरा ये सीक्वेंस होता है तो हम पहले माँ दुर्गा की आराधना और आरती करते हैं। तो ये हमें फील देता है कि हम पूरे उत्साह से उस नवरात्र को मनाएं और रोज़ का एक जो हम उनका एक हर रूप है जिसकी हम पूजा करते हैं और उसी के चलते हुए हम इसको मनाते हैं।
ने जिस तरह से गुजराती समाज में माँ को प्रसन्न करने के लिए गरबा किया जाता है, वैसे ही बंगाल से माँ काली की स्थापना की प्रथा चली आ रही है। नवरात्रि जो है वो मुख्यतः पश्चिम बंगाल से है। बंगाल में नवरात्र के टाइम अलग ही रौनक देखने को मिलती है। वहाँ के भव्य पंडाल, रंगों की छटा, तेजस्वी चेहरे वाली देवियाँ और सबसे ज़्यादा प्रचलित विधान जो है वहाँ का वो है सिंदूर खेला। नवरात्र कहें, दुर्गा पूजा कहें या नवदुर्गा कहें, bharat में 9 दिनों में जो चहल पहल देखने को मिलती है वो और कहीं नहीं। मैं इस वक्त भोपाल में टीटी नगर इलाके के कालीबाड़ी बंगाली मंदिर में हूँ, जो विशेषकर बंगाली समाज से संबंधित है और बंगालियों का इस पर अटूट विश्वास है। हमारे साथ पंडित जी मौजूद हैं, हम इनसे जानेंगे कि बंगाल में किस तरह से माँ दुर्गा को प्रसन्न किया जाता है, क्या विधि विधान है।
नमस्ते, मैं पंडित तापस भट्टाचार्य, मैं कलकत्ता से हूँ और बंगाली समाज में नवरात्रि का बहुत विशेष महत्व है और इसमें जो बंगाल का सबसे बड़ा त्यौहार है नवरात्रि ही है। तो इस नवरात्रि में सभी बंगाली लोग एकजुट होके जो हम लोग उसको एक्चुअल हम लोग दुर्गा पूजा बोलते हैं, hindi में नवरात्रि बोलते हैं, हम लोग बंगाली में इसको दुर्गा पूजा बोलते हैं। तो एक्चुअल हम लोग का ये पूरा 9 दिन नहीं होता है, हम लोग षष्ठी से कलश बिठाते हैं और 4 दिन होता है, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी। उसके बाद विजयादशमी है, तो विजयादशमी में जैसे सिंदूर खेला होता है। तो मेन जो दुर्गा पूजा है हमारा ये आश्विन महीने में होता है।
इसमें सभी बंगाली एकजुट होकर इस त्यौहार को मनाते हैं। ये त्यौहार बंगाल में सबसे बड़ा त्यौहार है और इसमें काफ़ी जगह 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 पे पंडाल होती है और बहुत कुछ मतलब आयोजन किया जाता है, जिसमें प्रोग्राम होता है। और जो हम लोग का जो मेन बंगालियों का जो नृत्य होता है, धुनोची नाच जिसको बोलते हैं, उसमें आरती में उसको माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए नृत्य किया जाता है धुनोची नाच के साथ। उसमें लोहान और नारियल का जटा, इसमें सब जला के धुआं करके माँ के सामने नृत्य किया जाता है, जिसमें धुनोची नाच बोलते हैं।
नवरात्रि में अलग ही रौनक देखने को मिलती है। कहते हैं कि बंगाल में जो माँ की प्रतिमा होती है वो महिषासुर का वध करते हुए मनाई जाती है। महिषासुर मर्दिनी स्वरूप को पूजा जाता है।
हाँ, इसमें क्या है कि जो एक्चुअल है, जो अभी जो जैसे चैत्र का नवरात्रि होता है, वैसे आश्विन में जो होता है, ये माँ दुर्गा को इसको बोलते हैं अकाल बोधन। अकाल बोधन मतलब अब समय में माँ दुर्गा को जगा के, जैसे कि आप जानते हैं कि देवशयनी एकादशी होता है, उसके बाद जो ग्यारस होता है, उसमें जो अभी जैसे हरिशयनी है, तो इसमें क्या है कि माँ दुर्गा को जगाया जाता है, क्योंकि राक्षसों का वध करने के लिए, क्योंकि सभी देवता के लिए असंभव हो गया था, इसलिए माँ दुर्गा को जगा के अकाल बोधन, जो महिषासुर को त्रिशूल से जो वध किया गया था, तो अकाल बोधन के लिए माँ दुर्गा को जगा के इस दुर्गा पूजा को आयोजन किया जाता है।
बंगाल में किस विधि विधान से माँ की पूजा की जाती है और माँ के किस स्वरूप को पूजा जाता है? यहाँ पर कुछ बंगाली लोग भी हैं, हम इनसे जानेंगे कि इस समय में यहाँ क्या रौनक रहती है।
जैसे हम लोग ये चीज़ को बहुत महत्व देते हैं 5 दिन को। जैसे हमारे जैसे देवी जैसे अपने बेटी अपने मायके आती है, इस तरह हम लोग जैसे जैसे अपने बेटी को हर तरह नए नए चीज़ मम्मी के यहाँ खिलाते पिलाते हैं, उस तरह के हम लोग पूरा एंजॉय करते हैं कि ऐसे सब चीज़ हमारे बंगाली फूड्स में स्वीट्स हुआ, ये हुआ, फिर नॉनवेज हुआ, बहुत सारे आइटम, मछली का बहुत ज़्यादा हम लोग महत्व देते हैं। ये सब चीज़ें हम लोग बहुत एंजॉय करते हैं।
तो आप इसकी तैयारियां कब से शुरू कर देते हैं? क्योंकि सबसे ज़्यादा जो प्रचलित विधान है वो सिंदूर खेला है, हमने सुना है।
सिंदूर खेला जैसे हम लोग आखिरी जिस दिन विजयदशमी होता है, माँ एकदम मतलब बच करके जैसे अपनी बेटी जाती है अपने ससुराल, वैसे ही हम लोग सब चीज़ें वो करते हैं, सिंदूर खेला करते हैं, माँ को विदाई देते हैं। इस पर्पज़ से हम लोग सिंदूर खेला खेलते हैं।
तो देखा आपने किस तरह से बंगाल में माँ दुर्गा को पूजा जाता है, माँ को प्रसन्न करने के लिए तरह तरह के जतन किए जाते हैं। यहाँ बंगाली समाज के मंदिर में हमने देखा कि पंडित जी से जाना कि किस विधि विधान से माँ की मूर्ति की स्थापना होती है, क्या क्या पूजा पाठ किए जाते हैं माँ को मनाने के लिए। अब जैसे भव्य पंडालों में माँ की भव्य प्रतिमाओं की स्थापना होती है, तो मूर्तिकार से हम जानेंगे कि किस कल्पना के साथ वो मूर्तियाँ बनाते हैं कि उनमें इतनी सच्चाई झलकती है, इतनी भक्तों को देखकर ऐसा लगता है कि उन्हें साक्षात माँ दुर्गा के दर्शन हो गए हों। आइए चलते हैं, जानते हैं मूर्तिकार से कि वो किस कल्पना के साथ इन मूर्तियों को बनाने की शुरुआत करते हैं। इस वक्त मैं भोपाल के टीटी नगर इलाके में हूँ, जहाँ मूर्तियाँ बनाने की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं। हमारे साथ कैलकाटा के एक मूर्तिकार हैं, हम इनसे जानेंगे कि कब से मूर्तियाँ बनाने की शुरुआत आप कर देते हैं।
हम मैडम शुरू कर देते हैं 6 महीना पहले, क्योंकि ये मिट्टी का काम है, अभी बारिश आ जाता है, इस चक्कर में 6 महीने पहले से शुरू हो जाता है।
ऐसा कहा जाता है कि मूर्तियाँ बनाने की जो शुरुआत होती है उसकी जो मिट्टी है वो वैश्याओं के घर के आंगन से मिट्टी लाई जाती है, उससे शुरुआत होती है। तो उसके पीछे क्या विधान है?
उसका पीछे एक विधान यही है, माँ दुर्गा जो होता है ये सती सावित्री होता है, इसको ये और एक नाम है सती सावित्री। तो सती का वजह से वहाँ का मिट्टी इस मिट्टी का मिलाना जरूरी होता है और वो मिट्टी देना भी जरूरी होता है, नहीं होगा तो अधूरा ही रह जाएगा। नहीं आज का दिन में तो होता है ऐसे तो करते रहता है, लेकिन हम जिसको पास काम कर रहे हैं पंडित जी, ये थोड़ा सिस्टम से लेके चलता है, तो इसका वजह से इस मिट्टी हम लोग भी जुगाड़ करके लाते हैं, उन लोग से बोले वो लोग भी दे भी देते हैं, ऐसे कोई बात नहीं। तो देना जरूरी है क्योंकि माँ दुर्गा का काम है, इसमें करना पड़ता है।
आपने किस तरह से हमने दिखाया आपको किस मिट्टी से माँ की मूर्तियाँ बनने की शुरुआत होती है, कैसे उनमें पवित्रता आती है, सच्चाई झलकती है। अब माँ के नवरात्रि के 9 दिन के उत्सव में माँ की प्रतिमाएं स्थापित होती हैं, तो जाहिर सी बात है इनका विसर्जन भी होता है। दशमी के दिन इनका विसर्जन किया जाता है। आइए आपको बताते हैं कि विसर्जन के पीछे क्या विधि विधान है और कहाँ इनका विसर्जन किया जाता है।
मैं इस वक्त भोपाल स्थित खटलापुरा घाट पर हूँ, जहाँ माँ दुर्गा का विसर्जन किया जाता है। जैसे हमने बात की कि नवरात्रि के 9 दिन अलग अलग समाज के लोग विभिन्न तरीके के जतन करके माँ को प्रसन्न करते हैं। जैसे बताया हमने आपको कि बंगाल से माँ काली की स्थापना की प्रथा चली आ रही है और गुजरात से जो है वो गरबा किया जाता है माँ को प्रसन्न करने के लिए। वैसे ही 9 दिन की पूजा आराधना के बाद यहाँ माँ दुर्गा के विसर्जन होता है। आइए हम यहाँ पर कुछ मौजूद लोगों से जानते हैं कि क्या कुछ रौनक रहती है विसर्जन के टाइम पर। हमारे साथ यहाँ आचार्य जी हैं जो हमें बताएंगे कि क्या विधि विधान है विसर्जन के पीछे, मतलब यहाँ माँ दुर्गा की प्रतिमाएं, भव्य प्रतिमाएं विसर्जित होती हैं तो इसके पीछे क्या विधान है?
इसके पीछे ये है कि आप जब यहाँ अपन लेके आते हैं देवी जी, तो यहाँ पहले उन्हें यहाँ रखते हैं, बैठालते हैं और फिर उनका पूजन करेंगे। तो जैसे अपन वहाँ पे पूजन करते हैं वैसे ही पूजन करेंगे। जो भी आपके पास सामग्री है, रोली, हल्दी, चावल इत्यादि और भी अन्य सामग्री, फिर आरती करेंगे। आरती करने के बाद फिर तालाब में लेके जाएंगे, फिर बीच में विसर्जन।
विसर्जित कर। अच्छा, हमारे साथ यहाँ पर घाट के प्रभारी भी हैं, हम इनसे जान लेते हैं कि क्या चहल पहल रहती है मतलब विसर्जन के टाइम पर और क्या सुरक्षा व्यवस्था का आप इंतजाम करते हैं।
देखिए, पिछले 3 सालों से तो जो है कोई कोरोना काल की वजह से अच्छे से हो नहीं पा रहा था। इस बार शासन प्रशासन और माननीय madhyapradesh शासन से धन्यवाद करता हूँ कि उनने यहाँ पे बहुत सेफ्टी और बहुत काफ़ी सारी व्यवस्थाएं यहाँ पर दी हैं उन्होंने।
तो देखा आपने किस तरीके से हमने जाना कि कैसे किस विधि विधान से माँ की प्रतिमाएं यहाँ पर विसर्जित की जाती हैं। दशमी के दिन माँ के 9 दिन के उत्सव के बाद यहाँ पर समापन किया जाता है माँ की प्रतिमाओं का विसर्जन करके। तो ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सदा नमोस्तुते। माँ स्वाहा भी तुम ही हो, स्वधा भी तुम ही हो। माँ दुर्गा आपकी सभी मनोकामनाओं को पूरा करें। इसी मंगल कामना के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। कैमरामैन अफजल के साथ मैं हूँ ऋषिका गुप्ता। देखते रहिए dakhal news।
What starts here changes the world, the world of opportunities, the world of inspirations.
We are LNCT Group, where every beginning changes the world, providing the best results, highest packages, and delivering the best manpower to the biggest companies in the world.
LNCT Group. Choose the best to be the best. For admissions, call 7440 777 111.
Rabindranath Tagore University, the pioneers in skill development with focus on creating industry-ready professionals. Join India's premier skill-based university, Rabindranath Tagore University.
आप देख रहे हैं dakhal news.